Hello cinephiles, welcome to the thirty seventh episode of the Invincible comic series, जहां हम कवर करेंगे Volume 8 My Favorite Martian के फाइनल इशू इशू 41 को। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और साथ ही चैनल को subscribe ना किया हो तो इसे subscribe करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा आपको याद होगा कि लास्ट इशू के एंड में रूडी एक ऐसा डिवाइस बनाने की कोशिश कर रहा था जिससे वो Sequids को रस से अलग कर पाए और उन्हें हरा पाए, जिसके लिए ईव ने उन सबको अपने फोर्स फील्ड बैरियर में सेफ रखा हुआ था। लेकिन ईव के बेहोश होने के बाद अब उसका बैरियर टूट चुका था और अब सभी हीरोज़ फिर एक बार Sequids की तरफ एक्सपोज हो गए थे। तो रूडी उनसे कहता है, मुझे थोड़ा सा और टाइम चाहिए, मेरा काम बस होने ही वाला है, किसी को कुछ ना कुछ करना होगा। वहीं Sequids कहते हैं, मुझे पता है तुम क्या बना रहे हो, पर मैं तुम्हें विश्वास दिलाना चाहूँगा कि तुम इसे टाइम पर कंप्लीट नहीं कर पाओगे, और अगर किसी तरह से कंप्लीट कर भी लिया तो मुझे नहीं लगता कि ये कुछ खास डैमेज कर पाएगा, क्योंकि अब मैं बहुत ज़्यादा पावरफुल हो चुका हूँ, अब मुझे कोई नहीं रोक सकता। ये बात सुनकर इमॉर्टल उस पर अटैक करने जाता है, पर Sequids इमॉर्टल को एक ज़ोरदार पंच मारकर दूर कर देते हैं और मार्क सबसे कहता है, हमें इन्हें रोबोट से दूर रखना होगा, हमें उन्हें हराना ही होगा, बहुत कुछ अभी स्टेक्स पर है। रूडी अपना काम कंटिन्यू करते हुए उसे थोड़ा सा और टाइम देने के लिए कह रहा होता है और इतने में ही शेप शिफ्टर अपनी शेप चेंज करके पूरी तरह से रूडी को कवर कर लेता है ताकि कोई भी Sequids उस तक ना पहुंच पाए। सैमसन चिल्लाते हुए कहता है, ये काम करना ही चाहिए क्योंकि मुझे नहीं पता कि मैं अब कितनी और देर तक ये सब झेल पाऊंगा। वहीं मॉन्स्टर गर्ल भी चिल्लाती है, उसको सेफ रखना, कोई भी Sequids उस तक पहुँचने ना पाए। शेप शिफ्टर कहता है, हाँ मैं ध्यान रखूँ। इतने में ही उसे रूडी की आवाज़ आती है और वो कहता है, उसका काम हो चुका है, वो मुझे बता रहा है कि उसका काम हो चुका है। फिर रूडी को कवर करते हुए ही वो रूडी से उस डिवाइस को लेकर अपने बाहर निकाल लेता है और सबसे कहता है, कोई इस चीज़ को ले जाना चाहेगा? ये कह रहा है कि तुम्हें बस इस चीज़ को उसके पास ले जाना होगा और ये बटन दबाना होगा, एनीवन? इतने में इमॉर्टल आकर उस डिवाइस को शेप शिफ्टर से ले जाता है, लेकिन अगले ही पल invincible इमॉर्टल को टक्कर मारकर उससे वो डिवाइस ले लेता है, जिससे गुस्सा होकर इमॉर्टल उसे हाउ डेयर यू कहता है, पर invincible उसे रोकते हुए कहता है, स्टॉप, मैं तुमसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गर और फास्टर हूँ, तो मुझे ये करना होगा, ये काम पूरा करना तुम्हारे ईगो से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसा कहकर invincible उस डिवाइस को लेकर रस लिविंगस्टन के पास जाता है और उसके मुंह के पास आकर उस डिवाइस के बटन को दबा देता है, जिससे निकली हुई पल्स से रस की बॉडी के सारे Sequids नीचे गिर जाते हैं और वहाँ मौजूद बाकी Sequids भी एक तरह से कुछ देर के लिए बेहोश हो जाते हैं। जिसके बाद मार्क जल्दी से बेहोश रस को उठाकर बाकी उसे कहता है, मैं इसे संभालता हूँ, बाकी Sequids तो अभी बेहोश हो गए हैं, हमें उनके उठने से पहले रस को इस शिप से दूर ले जाना होगा, हमें ये मेक श्योर करना होगा कि इस शिप में अब कोई भी ऐसा ना बचे जिससे वो वापस अपना वन माइंड कनेक्ट कर पाएँ, कम ऑन। ऐसा कहकर मार्क रस को ले जाने लगता है। वहीं मॉन्स्टर गर्ल रूडी को उठाकर ले जा रही होती है और उससे पूछती है कि क्या वो ठीक है, जिस पर रूडी कहता है, I am fine, मैं बस खुश हूँ कि ये सब खत्म हो गया है। जिस पर बुलेट प्रूफ जो ईव को उठाकर ले जा रहा होता है कहता है, यू मीन ऑलमोस्ट ख़त्म, क्योंकि अभी भी हमें शिप तक पहुंचना होगा। वहीं शेप शिफ्टर इन सभी को इनके यहाँ से ले जाने वाली शिप का रास्ता दिखा रहा होता है और सीन फिलहाल के लिए चेंज होता है और हम चलते हैं व्योमिंग में, जहाँ पर ऑलरेडी डुप्लीकेट श्रिंकिंग रे, उसके अलावा विलन्स में से सेलेमेंडर, इगुआना और कोमोडो ड्रैगन मर चुके होते हैं और अब किंग लिजर्ड ने रेक्स प्लोट के सर पर बंदूक रखी होती है। रेक्स कहता है, जस्ट डू इट, आगे बढ़ो और ट्रिगर को पुल करो। और किंग लिजर्ड भी बिना कोई देर लगाए रेक्स के सर पर एक गोली मार देता है, लेकिन अपनी बॉडी मॉडिफिकेशन से सुपर ह्यूमन एबिलिटी अचीव करने की वजह से रेक्स अभी भी जैसे तैसे जिंदा होता है।
और तो और अपने कटे हुए हाथ से ही वो किंग लिजर्ड के हाथों से उसकी बंदूक छुड़वा देता है और उससे लड़ने लग जाता है। किंग कहता है, तुम्हारे अंदर मुझसे लड़ने जितनी ताकत नहीं बची है बच्चे। पर रेक्स किंग के मुंह पर एक ज़ोरदार पंच मारकर अभी के लिए उसे ढेर कर देता है और इस सबसे रेक्स खुद भी हैरान होता है कि सर पर गोली खाने के बाद भी वो इतना कैसे लड़ पाया। और इसके बाद रेक्स खुद भी लड़खड़ाता हुआ वहीं पर गिर जाता है। इतने में ही सेसिल वहाँ एक और सुपर हीरो ब्रिट को भेज देता है जो आते ही लड़ने के लिए तैयार होता है, पर तभी वो देखता है कि वहाँ पर तो सब कुछ पहले ही ख़त्म हो चुका होता है। ब्रिट सेसिल से कहता है, सर ब्रिट हियर, आपको यहाँ टीम भेज देनी चाहिए क्योंकि सब कुछ ख़त्म हो चुका है। सेसिल पूछता है, क्या कोई मरा भी है? ब्रिट जवाब देता है, आई थिंक सब मर चुके हैं। पर तभी ब्रिट के सर पर एक गोली आकर लगती है। हालांकि उस गोली से ब्रिट को कुछ नहीं होता है और ब्रिट देखता है कि ये गोली किंग लिजर्ड ने चलाई होती है, जिसे देखकर ब्रिट सेसिल से कहता है, इनमें से एक अभी भी ज़िंदा है, एक बैड गाय। तो एंड में भले ही Lizard League फेल हो गई हो, लेकिन ये बात तो माननी पड़ेगी कि इस बार उन्होंने सेसिल और गार्जियंस को काफ़ी भारी नुकसान पहुंचाया होता है। खैर, हम वापस चलते हैं स्पेस में, जहां शेप शिफ्टर की मदद से सभी हीरोज़ उस वॉरशिप के हैंगार में पहुंच चुके होते हैं, जहां से उन्हें जाने के लिए एक नया शिप मिल सकता है। यहां आकर वो सब देखते हैं कि इस हैंगार में मार्शियंस का राजा मोनार्क प्राइम ऑलरेडी मौजूद होता है। मोनार्क उनसे कहता है कि वो उनका हमेशा थैंकफुल रहेगा क्योंकि उन्होंने ही उन्हें Sequids की गुलामी से बचाया है और मोनार्क को उसका राज वापस दिलवाया है। पर वो ये भी कहता है कि उन्हें शेप शिफ्टर को उनके हवाले करना होगा क्योंकि उसके वजह से ही ये सब हुआ था। जिस पर मार्क पूछता है कि वो यहाँ पर शेप शिफ्टर के साथ क्या करेंगे, जिस पर मोनार्क बताता है कि वो उसे एग्जीक्यूट कर देंगे, मतलब मौत की सज़ा दे देंगे। तो वैसे तो शेप शिफ्टर से मार्क या इवन गार्जियंस का कोई ऐसा लेना देना नहीं होता, लेकिन फिर भी वो नहीं चाहते हैं कि शेप शिफ्टर को जान से मार दिया जाए, वो भी इस चीज़ के लिए जो उसे पता भी नहीं था कि वो गलत कर रहा है। तो अगले सीन में हम देखते हैं कि एक शिप में बैठकर हमारे सभी हीरोज़ जल्दी से वहाँ से भाग रहे होते हैं और पीछे से मार्शियंस की एक छोटी शिप उन पर अटैक कर रही होती है। तो बेसिकली वो लोग मोनार्क की बात नहीं मानते और शेप शिफ्टर को बचाकर अपने साथ ले जाते हैं। मार्क रूडी से उस शिप को और तेज़ ले जाने के लिए कहता है, पर रूडी बताता है कि वो ऑलरेडी अपनी फास्टेस्ट स्पीड पर है। जिसके बाद रूडी शेप शिफ्टर से पूछता है कि क्या उस शिप में कोई वेपन्स हैं, जिस पर वो बताता है कि उसे वेपन्स के बारे में कोई आइडिया नहीं है क्योंकि जब वो एज अ स्टूडेंट आते थे तो उन्हें वेपन्स के बारे में कुछ नहीं बताया जाता था। और invincible गुस्सा होते हुए कहता है, वेपन्स को भूल जाओ, मुझे बताओ कि एयरलॉक तक कैसे पहुंचा जाए। तो एयरलॉक स्पेसशिप का वो दरवाज़ा है जहां से बिना मेन स्पेसशिप को एक्सपोज करे एस्ट्रोनॉट स्पेस में जा सकते हैं। तो invincible बाहर जाता है और उस अटैक कर रही शिप को बर्बाद करके वापस आ जाता है और फाइनली अब वो सब सेफ होते हैं। मार्क के वापस आने पर ईव खुशी के मारे उसके गले लग जाती है और वहीं सैमसन और यहाँ तक कि इमॉर्टल भी उसकी तारीफ़ करते हैं। जिसके बाद ईव उनके किसके बारे में बात करते हुए कहती है, तो तुम्हें लगा तुमने वो इनिशिएट करी और मुझे लगा कि मैंने, तो क्या हमारे बीच कुछ है? मार्क परेशान होते हुए कहता है, I don't know. जिसके बाद सीन फास्ट फॉरवर्ड होता है कुछ दिनों बाद, जहां हमारे हीरोज़ मार्स मिशन को कंप्लीट करके वापस आ चुके होते हैं और अब मार्क एम्बर के हॉस्टल रूम की तरफ जा रहा होता है। यहाँ मार्क देखता है कि एम्बर के रूम पर गैरी मौजूद होता है, तो मार्क अंदर जाने या एम्बर को बुलाने की जगह छुप कर यहीं पर उनकी बातें सुनने लग जाता है। तो यहाँ गैरी एम्बर को एक और मूवी देखने के लिए साथ में चलने के लिए कह रहा होता है, पर आज एम्बर इसके लिए मना कर रही होती है और गैरी इसी बात का रीज़न पूछ रहा होता है। एम्बर जवाब देती है, बात यह है कि मेरा एक बॉयफ्रेंड है गैरी, हमने पहले भी इस बात पर बात करी है, हमने साथ में कुछ मूवीज़ देखी, होमवर्क किया, सब ठीक है, पर अब ये सब कुछ कुछ ज़्यादा ही लग रहा है, अब ये सब गलत लग रहा है। जिस पर गैरी कहता है, बॉयफ्रेंड, तुम उसके बारे में हमेशा बात करती हो, बट द थिंग इज़ हम पिछले एक हफ्ते में काफ़ी टाइम एक साथ बिता चुके हैं, पर मैंने उस बंदे को एक बार भी नहीं देखा। एग्जैक्टली तुम्हारा बॉयफ्रेंड है कहाँ? एम्बर उदास होते हुए कहती है, आई डोंट नो। और फिर गैरी एम्बर का हाथ थाम कर कहता है, और मैं कहाँ हूँ? एम्बर थोड़ा ब्लश करते हुए जवाब देती है, यहीं पर, तुम यहीं पर हो। और ये सब देखकर आप समझ ही सकते हैं कि माँ को बहुत अजीब सा फील होता है। जिसके बाद सीन फास्ट फॉरवर्ड होता है, हम देखते हैं कि कुछ देर में गैरी वहाँ से जाने लगता है। एम्बर गैरी को बाय कर ही रही होती है कि तभी वहाँ पर मार्क भी आ जाता है। गैरी मार्क को देखकर थोड़ा घबराते हुए कहता है, ड्यूड तुम्हें जैसा लग रहा है वैसा कुछ नहीं है। मार्क भी जवाब देता है कि उसे ये पता है और वो बस एम्बर से बात करने आया है। और गैरी उन दोनों को बाय कहकर वहाँ से चला जाता है। जिस, जिसके बाद एम्बर मार्क से उसके मिशन के बारे में पूछती है, जिस पर मार्क बताता है कि सब कुछ सही गया। जिसके बाद एम्बर भी कहती है कि उसे भी मार्क से कुछ बात करनी थी और वो दोनों एम्बर के रूम में चले जाते हैं। एम्बर पहले मार्क को अपनी बात कहने के लिए कहती है। मार्क कहता है, स्पेस में जाने में और वापस आने में हमें काफ़ी टाइम लगा और इस टाइम में मैंने खूब सोचा हमारे बारे में। I am sure कि तुम समझ रहे हो कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। आई डोंट थिंक हमारे बीच में जो भी है वो सही है और ज़्यादा टाइम तक चलने वाला है। आई रियली लाइक यू. तुम पहली लड़की थी जिससे मुझे प्यार हुआ और शायद मैं तुम्हें हमेशा प्यार करूँगा। I think you are great. It's just that कि हम एक साथ ज़्यादा नहीं रह पाते। एम्बर उससे आगे बोलते रहने के लिए कहती है, जिस पर मार्क यही कहता है कि कैसे उसके इनविंसिबल होने की वजह से वो नॉर्मल लोगों जितना टाइम एम्बर को नहीं दे पाता और इससे एम्बर को कितनी तकलीफ़ होती है। तो इस वजह से मार्क को ये लगता है कि अब एम्बर का किसी और को डेट करना ही सही रहेगा। मार्क आगे कहता है, थोड़ी देर पहले मैं खिड़की पर ही खड़ा था और मैंने तुम्हें गैरी के साथ देखा। मुझे पता है तुमने मुझे चीट नहीं किया है, पर मुझे ये बात भी क्लियर हो गई कि तुम उसके साथ ज़्यादा खुश रहोगी and that's totally cool. Actually तुम ईव के बारे में सही थी, वो मुझे पसंद करती है और मुझे भी लगता है कि मुझे उस पर ही ट्राई करना चाहिए। इस सब बात को सुनकर एम्बर बस ओके कहती है, जिस पर मार्क पूछता है, बस ओके, तुम भी तो मुझसे कुछ बात करना चाहती थी। जिस पर एम्बर बताती है कि वो भी एक्चुअली यही सब कहने वाली थी जो अभी मार्क ने कहा, एक्सेप्ट ईव वाले पार्ट के। तो बेसिकली मार्क और एम्बर यहाँ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से ये समझ जाते हैं कि मार्क के इनविंसिबल होने की वजह से उनका ये रिलेशन ज़्यादा टाइम नहीं चल पाएगा और इस रिलेशन में वो खुश भी नहीं रह पाएंगे। वो भी तब जब मार्क और एम्बर दोनों के आसपास उनसे प्यार करने वाले कुछ और लोग आ गए हैं। यहाँ पर मैं ईव और गैरी की बात कर रहा हूँ। तो वो दोनों एक दूसरे की बात सुनकर थोड़ा सा रिलैक्स हो जाते हैं और एक दूसरे को एक आखिरी गुड बाय कहकर अपने अपने रास्ते चल देते हैं। और एट द एंड किसी का भी दिल नहीं टूटता और जो लव ट्रायंगल बन रहा था वो भी यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। जिसके बाद हम चलते हैं गार्जियंस के हेडक्वार्टर्स में, जहाँ केट के फ्यूनरल करने के कुछ टाइम बाद इमॉर्टल उदास होकर बैठा होता है। सैमसन उसे सिंपैथी देता है, जिस पर इमॉर्टल कहता है, आई विश कि केट का कोई फैमिली मेम्बर भी यहाँ होता, काश हम उसके भाई को ढूंढ पाते। सैमसन कहता है, तुम इतने खुश थे, I I just don't know कि मैं क्या कहूँ। इमॉर्टल कहता है, ऐसा नहीं है कि मैंने पहले ऐसा कुछ एक्सपीरियंस नहीं किया है, मैं पहले भी अपने लव्ड वंस को खो चुका हूँ, बस इस बार मुझे ये दुख है कि वो इतनी कम एज में ही चले गई। मुझे लगा था कि हम साथ में कुछ और टाइम बिता पाएंगे।
फिर सीन एक बार चेंज होता है और इस बार हम चलते हैं पेंटागन में, जहां मार्क घायल पड़े रेक्स प्लोट से मिलने गया होता है। रेक्स की हालत देखकर मार्क उसे सिंपैथी देता है, लेकिन रेक्स गुस्से में कहता है, मेरे साथ बहुत बुरा हुआ, पर फिर भी उन्होंने तुम्हारे लिए ही परेड निकाली, जर्क। तो बेसिकली मार्क और बाकी गार्जियंस के Sequids को हराने पर यूएस की पब्लिक ने उनके सम्मान में एक परेड निकाली होती है, जबकि अपनी वीक सिक्योरिटी और अपने फेलियर को छुपाने के लिए यूएस गवर्नमेंट नॉर्मल पब्लिक को ये पता ही नहीं चलने देती कि व्योमिंग में क्या हुआ था। तो इसलिए पब्लिक को रेक्स और बाकी हीरोज़ के सेक्रीफाइस के बारे में कुछ पता ही नहीं होता और सारी वाहवाही इनविंसिबल और बाकी गार्जियंस को मिल रही होती है, जिस पर अपने आप को डिफेंड करते हुए मार्क कहता है कि इसमें उसकी कोई गलती नहीं है क्योंकि मीडिया ही उन पर फोकस कर रही है। पर रेक्स उसकी बात को काट कर कहता है कि वो बस मार्क के मज़े ले रहा था और उसे पता है कि उनका मिशन पब्लिक से छुपाया गया है। जिसके बाद मार्क अपने दिल की बात बाहर निकालते हुए रेक्स को भी बता देता है कि उसने आज अपनी गर्लफ्रेंड से ब्रेकअप कर लिया है, जिस पर रेक्स कहता है कि उसके साथ भी ये सब हो चुका है। खैर सीन फिर से चेंज होता है। इस बार हम चलते हैं असली रस लिविंगस्टन के पास, जो कई महीनों से Sequids के कंट्रोल में होने के बाद फाइनली अर्थ पर सही सलामत वापस आ गया होता है। तो यहाँ हम देखते हैं कि रस के साथ उसका एक दोस्त भी मौजूद होता है, जिससे हमें ये पता चलता है कि रस को अब अपनी नासा की जॉब वापस मिल रही है क्योंकि वो गई उस मार्शियन की वजह से ही थी। उसके अलावा उसको अपना घर भी वापस मिल रहा है और साथ ही उसका दोस्त जाते जाते रस को ये भी कहकर जाता है कि कुछ ही टाइम में सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा और इसके अलावा उसे कभी भी कुछ बात करने का मन करे तो उससे बात कर सकता है, जिस पर रस उसे थैंक्स कहता है और वापस अपने रूम पर चला जाता है। अभी रूम में वापस जाकर उसने गेट बंद ही किया होता है कि अचानक से उसे ज़ोर ज़ोर से खांसी आने लग जाती है और अगले ही सीन में हम देखते हैं कि रस के अंदर से दो Sequids बाहर आ जाते हैं जो वापस से रस पर कंट्रोल करके कहते हैं, डिफीटेड। उन्हें लगा कि हम हार चुके हैं, बेवकूफ़ सॉलिड्स, Sequids कभी नहीं हार सकते, हमारा वन माइंड कभी नहीं हारता, टाइम का हमारे लिए कोई मतलब नहीं है, हमें मौत का कोई थ्रेट नहीं है, हम भले ही दूसरे Sequids से सेपरेट हो चुके हों और उनसे कांटेक्ट ना कर पा रहे हों, पर हम यहाँ पर अपनी खुद की आर्मी बनाएंगे। इसमें शायद हमें कुछ साल लग जाएं, पर हम Sequids इस प्लैनेट और हर उस लिविंग थिंग जो इस प्लैनेट को अपना घर कहती है उन सभी पर अपना कब्जा करके ही रहेंगे। It's only a matter of time. तो Sequids की इस धमकी के साथ ही इशू 41 और साथ ही वॉल्यूम 8 My Favorite Martian यहाँ खत्म हो जाता है। तो इस वॉल्यूम में हमें स्टार्टिंग में डी ए सिंक्लेयर और उसके रीएनिमेंट्स दिखाई दिए, जिन्हें मार्क और विलियम ने ढूंढ लिया और अपने दोस्त रिक शेरिडन को बचा लिया। पर यही हमें ये भी दिखा कि सेसिल सिंक्लेयर से ही अपना कुछ काम निकलवाने की सोच रहा है। जिसके अलावा हमने एलन को ठीक होते हुए देखा और मार्क के भाई ओलिवर को बड़े होते हुए भी देखा। और वॉल्यूम के एंड होते होते हमने Lizard League और Sequids और मार्शियंस का अर्थ पर डबल अटैक देखा, जहाँ Lizard League से किंग लिजर्ड के अलावा और कोई नहीं बचा। वहीं इस लड़ाई में हमने डुप्लीकेट और श्रिंकिंग रे को भी खोया। और अगर आपने ध्यान दिया हो तो इमॉर्टल और बाकी लोगों ने केट की डेथ की बात तो करी और दुख तो मनाया, लेकिन किसी ने भी श्रिंकिंग रे की बात नहीं करी। और आप देखें तो यही बेचारे की ज़िंदगी का हाल रहा था, क्योंकि हर बार उसे इग्नोर कर दिया जाता था। और इस कॉमिक के क्रिएटर रॉबर्ट कर्कमैन ने उसी जोक को कंटिन्यू करते हुए बेचारे श्रिंकिंग रे की डेथ को भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी। उसके अलावा भले ही एक टाइम के लिए हमें ऐसा लगा हो कि Sequids हार गए हैं, पर एट द एंड वो रस की बॉडी के अंदर छुपते हुए अर्थ पर आ ही गए। और इस सब इवेंट्स के बीच लास्ट वॉल्यूम से शुरू हुआ एम्बर, मार्क और ईव का लव ट्रायंगल हमें इस पूरे वॉल्यूम में भी दिखा, जो इवेंचुअली इस वॉल्यूम के साथ ही एंड हो गया। तो फिलहाल आप कमेंट्स में बताइए कि इस वॉल्यूम का आपका सबसे फेवरेट मोमेंट कौन सा था। उसके अलावा आप इस वॉल्यूम को पिछले सात वॉल्यूम के कंपैरिजन में कितनी रेटिंग देंगे। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना, और ऐसे ही कंटेंट के लिए इस चैनल को subscribe करके साथ में दिए बेल आइकन को भी ज़रूर दबा देना।
तो आज के लिए बस इतना ही। So thank you for watching Cinephiles, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।